अगर आप अपने Gmail account का password bhul gaye हैं तो उसे कैसे रीसेट करें बिना phone number या email की मदद के, तो आपको आपको अपनी Gmail के ऐप में आना है और यहाँ आपका अकाउंट जो दिख रहा है इसमें आपको आना है, अकाउंट सेलेक्ट करना अपना और मैनेज your Google account पर क्लिक करना है। तो यहाँ आपको अपने अकाउंट से रिलेटेड सेटिंग्स मिल जाएगी, home, personal info, data and privacy और इसके बाद सिक्योरिटी। तो सिक्योरिटी का जो ऑप्शन है, अगर आप यहाँ पर देखेंगे सिक्योरिटी का ऑप्शन, तो इसमें जाना है सिक्योरिटी और इसमें आपको अपने पासवर्ड से रिलेटेड सेटिंग्स मिलेगी। लास्ट टाइम पासवर्ड कब चेंज किए गए थे और आप पासवर्ड चेंज कैसे कर सकते हैं ये भी। तो साइन इन टू गूगल में जो पासवर्ड का ऑप्शन है इसमें जाना है और इसमें जब आप जाएंगे, इसमें जाते हैं पासवर्ड चेंज करने के लिए। तो पासवर्ड चेंज करने के लिए आपके सामने ऑप्शन आएगा अभी जो पासवर्ड है वो डालने का, ताकि वेरीफाई हो सके कि आप ही है जो आ, इस अकाउंट का पासवर्ड चेंज आपके द्वारा ही किया जा रहा है, कोई और नहीं कर रहा है। लेकिन हमें तो पासवर्ड याद नहीं है, तो फॉरगॉट पासवर्ड पर क्लिक करना है और यहाँ आप देख सकते हैं कि use your screen lock for your security, Google wants to make sure it's really you. तो यहाँ पर use your screen lock continue करना है यहाँ से, और आपका जो स्क्रीन लॉक है उसको आपको यहाँ पर यूज़ करना है, वेरीफाई करना है इससे। तो अब आपके सामने ऑप्शन आ गया क्रिएट अ स्ट्रॉन्ग पासवर्ड। तो यहाँ से आप एक नया पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं और फिर उसको यहाँ से कर सकते हैं कंफर्म और फिर सेव करके आप अपना अकाउंट को रिकवर कर सकते हैं। अपने आ, जो यहाँ पर बात करें रीसेट कर सकते हैं अपने पासवर्ड को। तो यहाँ आप फिर से जब home, personal info, data and privacy and security में आएंगे, तो सिक्योरिटी में जब आप आएंगे तो पासवर्ड इसमें देखेंगे रिसेंट सिक्योरिटी एक्टिविटी में, तो यहाँ पर लेटेस्ट जो एक्टिविटी आ जाएगी वो पासवर्ड चेंज, यानी अभी अभी पासवर्ड चेंज हुए हैं, देख सकते हैं आप। तो इस तरीके से आप अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं अगर आप पासवर्ड भूल गए तो बिना phone number या email की मदद के ऐप।